तो हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ इस चैनल का और एक नया फ्रेश वीडियो में। दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते हो कि free fire के अंदर बहुत सारा सेटिंग है और उस सेटिंग में दोस्तों एक सेटिंग मिलता है कंट्रोल सेटिंग। कंट्रोल सेटिंग के अंदर दोस्तों बहुत सारा सेटिंग मिल जाता है और दोस्तों मैं आप लोगों को एक एक करके हर एक सेटिंग बेहतर तरीके से बता रहा हूँ। तो दोस्तों तो पिछले दो वीडियो में मैं आप लोगों को एम्प्रीसेशन और लेफ्ट फायर बटन जो सेटिंग है वो सेटिंग बता चुका हूँ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में hold fire to scope क्या होता है गेम के अंदर और वो ऑन करके रख के खेलने में क्या फ़ायदा मिलता है और ऑफ करके रखने पे खेल के क्या फ़ायदा मिलता है, वही मैं आप लोगों को आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों ये जो वीडियो है ये वीडियो ज़रूर अंत तक देखना और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आता है तो ज़रूर एक लाइक करना वीडियो के अंत में जाके, और आप लोग इस चैनल पर नए हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के लिए free fire से रिलेटेड इस तरह का वीडियो हमेशा लाता रहता हूँ। चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि जो free fire के अंदर जो कंट्रोल सेटिंग मिलता है उस कंट्रोल सेटिंग में दोस्तों hold fire to scope जो आप लोग देख रहे हो तो ये ऑफ करके खेलने में क्या मदद मिलता है और ये ऑन रख के खेलने में क्या मदद मिलता है। तो दोस्तों ये जो वीडियो है ये वीडियो ज़रूर अंत तक देखना। तो दोस्तों मैं यहाँ से सीधा सीधा चले जाऊँगा ट्रेनिंग ग्राउंड पे और उधर जाके दोस्तों मैं आप लोगों को डिटेल से समझाता हूँ कि ये ऑफ करके ऑन करके खेलने पे क्या मदद मिलता है। तो दोस्तों ये जो सेटिंग आप लोग देख रहे हो hold fire to scope, इसको अगर आप लोग ऑफ रख के गेम खेलोगे तो दोस्तों इसमें जो ए के रहता है या ए आर गन का जो भी गन रहता है उसमें अगर आप लोग स्कोप लगाते हो तो इसमें दोस्तों कोई भी फ़ायदा नहीं मिलता है। जिसमें दोस्तों फ़ायदा मिलता है वो है स्नाइपर। तो दोस्तों स्नाइपर जितना भी गेम के अंदर है वो सारा का सारा स्नाइपर में दोस्तों आप लोगों को एक बेनिफिट मिलता है। क्या बेनिफिट दोस्तों, ये अगर ऑफ रख के खेलते हो तो कोई भी बेनिफिट नहीं मिलता है, वरन हम लोगों को बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होता है। तो दोस्तों hold fire to scope जो सेटिंग है उसको ऑफ रख के अगर आप लोग गेम खेलते हो तो क्या होता है दोस्तों, स्नाइपर से डायरेक्ट गोली निकल जाता है। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख रहे हो जब भी मैं फायर कर रहा हूँ तो तब डायरेक्ट जो गोली है वो गोली एनिमी के जाके हिट करता है। तो दोस्तों ये थोड़ा दिक्कत होता है, और नहीं तो दोस्तों आप लोगों को पहले जूम करना पड़ेगा, यानी कि दोस्तों स्कोप ऑन करना पड़ेगा, फिर जाके एनिमी को शूट करना पड़ेगा। तो दोस्तों ऐसे भी आप लोग कर सकते हो। तो दोस्तों इसमें क्या होता है, थोड़ा जो टाइम है वो टाइम ज़्यादा लग जाता है। तो दोस्तों इसलिए मैं बोलूँगा जो hold fire to scope है वो हमेशा ऑन रख के खेलना। तो दोस्तों मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि hold fire to scope on रख के अगर आप लोग गेम खेलते हो तो क्या बेनिफिट मिलता है। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जब भी मैं फायर करता हूँ तब भी दोस्तों जो स्कोप है वो स्कोप ऑन नहीं होता है, स्कोप मैनुअली जाके ऑन करना पड़ता है। तो दोस्तों ये थोड़ा दिक्कत वाला बात है। और दोस्तों अगर आपका जो एम है वो एम बहुत ही ज़्यादा अच्छा है तो आप लोग यहाँ पर hold fire to scope को ऑफ रख के भी खेल सकते हो, नहीं तो दोस्तों ऐसे वो ऑफ रख के, यानी कि दोस्तों वो जो सेटिंग है वो सेटिंग ऑफ रख के ऐसे जूम करके, यानी कि दोस्तों स्कोप ऑन करके फिर से शूट करना। नहीं तो दोस्तों आप लोग वो जो hold fire to scope जो बटन है उसको दोस्तों जो ऑन है वो ऑन करके आप लोगों को गेम खेलना पड़ेगा। देखो दोस्तों मैंने पहले स्कोप को ऑन किया, ऑन करके दोस्तों जो एनिमी है वो एनिमी को ऊपर निशाना कर रहा हूँ और जब निशाना सही से लग जाएगा तो तब जाके मैं यहाँ से फायरिंग करूँगा। तो दोस्तों ये थोड़ा दिक्कत वाला बात है। देखो दोस्तों पहले मैं यहाँ से स्कोप ऑन करता हूँ और ऑन करने के बाद एनिमी को ढूंढता हूँ और जो दोस्तों यहाँ पर जो ढूंढता हूँ वो जॉयस्टिक जो है हम लोग जहाँ से ऊपर जाते हैं नीचे आते हैं या आगे जाते हैं पीछे आते हैं साइड में जाते हैं, तो इससे दोस्तों जो एनिमी है इस एनिमी को एम करना पड़ेगा और एम करके दोस्तों फिर से शूट करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये थोड़ा दिक्कत वाली बात है। और दोस्तों ऐसा जो hold fire to scope है वो अगर ऑन करके खेलोगे तो ऐसा जो दिक्कत है ये दिक्कत नहीं आएगा। जो जॉयस्टिक है दोस्तों जो मैं घुमा रहा हूँ इधर, तो दोस्तों ये इसको टच भी नहीं करना पड़ेगा। तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देखो ऐसे ये थोड़ा दिक्कत वाली बात है। तो दोस्तों देखो ऐसे ऐसे करके मैं फायर करता हूँ, लेकिन दोस्तों जब उसको ऑन कर दूंगा तो ऐसे जो जॉयस्टिक है इसको हाथ भी नहीं लगाना पड़ेगा, ऑटोमेटिकली दोस्तों मैं वो जो फायर बटन है फायर बटन से ही जॉयस्टिक का काम भी कर लूँगा। तो दोस्तों सिंपल सा यहाँ से लौट जाता हूँ और लौटने के बाद दोस्तों जो hold fire to scope है उसको ऑन करके दोस्तों आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये रहा hold fire to scope जो setting है वो setting ये ऑफ था, मैं यहाँ से ऑन कर दिया हूँ। और ऑन करने के बाद दोस्तों आ चुका ट्रेनिंग ग्राउंड पर। देखो दोस्तों जब भी मैं फायर करने के लिए आऊँगा तो तब सबसे पहले दोस्तों क्या होगा, जब भी मैं फायर बटन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करने के साथ साथ दोस्तों जो स्कोप है वो स्कोप ऑन हो जाएगा। देखो दोस्तों जब भी मैं फायर करूंगा ये स्कोप ऑन हो रहा है। और दोस्तों देखो इससे ही मैं जो जॉयस्टिक का काम है इधर उधर मूव करना, तो वो मूव भी मैं कर सकता हूँ सिर्फ ये जो फायर बटन है इस फायर बटन के ऊपर टच करके। तो दोस्तों अगर आप लोग स्नाइपर लेके गेम खेलते हो तो आप लोग हमेशा जो hold fire to scope है उसको ऑन रख के ही खेलना है। देखो दोस्तों उससे क्या होता है, जो जॉयस्टिक का काम है वो फायर बटन से ही चल जाता है। तो दोस्तों देखो मैं कहाँ निशाना कर रहा हूँ और ये देखो जो फायर बटन है इससे ये जो स्कोप है इस स्कोप को मैं कंट्रोल कर रहा हूँ और इधर जो जॉयस्टिक है जहाँ से हम लोग मूव करते हैं इधर उधर तो उसको टच भी नहीं करना पड़ रहा है। तो दोस्तों ये जो मदद है ये मदद बहुत ही ज़्यादा अच्छा है स्नाइपर चलाने के लिए। तो दोस्तों I hope कि आप लोग समझ चुके होंगे कि hold fire to scope को ऑन रख के खेलने पे क्या मदद मिलता है और ऑफ रख के खेलने में क्या मदद मिलता है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आता है तो ज़रूर एक लाइक करना और लाइक करने के साथ साथ अगर आप लोग इस चैनल पे नए हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के लिए हमेशा free fire से रिलेटेड इसी तरह का वीडियो लाता रहता हूँ। तो दोस्तों इसलिए बोल रहा हूँ लाइक के साथ साथ सब्सक्राइब भी कर लेना। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही।